Welcome back to S K motor garage. और आज हम गाड़ी का bumper Repair करेंगे, जो कि आज हम खुद घर पर करेंगे, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है, इस वजह से हमने सोचा कुछ तो काम है नहीं, इसलिए बम्पर ही रिपेयर कर लिया जाए। तो सबसे पहले इसके तीनों नट ओपन कर लेंगे, जो कि हम एक रिंच की मदद से हम करेंगे, गोटी की मदद से। और इसके तीनों नट खोलने के बाद में साइड से बम्पर आपको रिमूव करना होगा। और बाकी सारे पेंच, इसमें तीन पेंच टोटल होते हैं, और नीचे इसकी प्लास्टिक की डॉटेड लगी होंगी, उससे कोई दिक्कत नहीं है, उसको तो ईज़िली आराम से निकाल ही लेंगे। इन तीन नट को आपको खोलना ज़रूरी है। इन तीनों को खोलने के बाद में फिर हम दिखाएंगे कि आपको किस तरीके से बम्पर हम खुद ही घर पे रिपेयर कर सकते हैं, वो भी एक छोटी कॉस्ट के अंदर। तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसको मैं जल्दी जल्दी ओपन कर लेता हूँ और फिर हम लेकर चलते हैं कि कैसे रिपेयर होगा। चलिए, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे कि बम्पर ये रिपेयर कैसे होता है, आप घर पे ही रिपेयर कैसे कर सकते हैं। जैसे ये फर्स्ट क्रैक हो रहा है, और एक ये क्रैक हो रहा है, और एक ये क्रैक हो रहा है, जिसकी वजह से आपका बम्पर पूरी तरीके से लग नहीं पा रहा है। और थोड़े बहुत इशू होंगे जो कि मैं इस वीडियो में आपको बता ही दूंगा। एक ये क्रैक हो रहा है, और ये क्रैक देख लेंगे आप, जो कि इसे मैं घर पे ही रिपेयर करूंगा कि किस तरीके से इसे रिपेयर करते हैं, ये पूरी वीडियो में बात करेंगे और मैं करके भी दिखाऊंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। और स्टार्ट करते हैं वीडियो। चलिए, पहले तो ये आपका किसी भी गाड़ी का बम्पर ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी खोलने का प्रोसेस आप कहें तो मैं डाल देता हूँ, वो भी मैं प्रोसेस दिखा दूँगा। मैं आपको ये bumper fix करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से फिक्स होगा, उसी तरीके से ये खुलेगा भी। तो सबसे पहले तो हमें इसे ठीक करने के लिए जिस जिस टूल की ज़रूरत होगी वो टूल्स एक ये होगा एम सील, जो कि आपको लोकल स्टोर से मिल जाएगा। और दूसरा टूल्स जो होगा वो ये एक फेविक्विक या इसे एल्फी और या बहुत सी ब्रांड की आती है, आप कोई सी भी ले सकते हैं, ये अच्छा ही काम करती है। और इसको यूज़ करने के लिए मैं इसमें दिखाऊंगा कि इसको, और सबसे पहले तो इसको ओपन कर लीजिए, क्योंकि ये मेन पॉइंट है आपका। इससे आपका बम्पर चिपक तो इससे भी जाएगा और सबसे बढ़िया आपका इससे फिक्स हो जाएगा बहुत अच्छी तरीके से, जो कि काफ़ी अच्छे लंबे समय तक चलेगा। तो सबसे पहले तो आप इसे दोनों को फाड़ लीजिए।
आप सोचेंगे छोटा सा है आपका क्रैक बम्पर का या किसी भी एनी चीज़ का, किसी भी चीज़ का, तो आप सोचेंगे इसे आराम से आप एक ही ले लें तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये दोनों के लिए होता है। दोनों में मिक्स करके इसे पेस्ट अप्लाई किया जाता है। दोनों को पहले मिक्स किया जाता है, फिर ये अप्लाई होता है, जो कि मैं आपको दिखा ही रहा हूँ। इसको मैं खोल लेता हूँ। ये दोनों निकलेंगे आपके, आप देख लीजिए, ये इस तरीके का, ये इस तरीके का। इसको आप एक के ऊपर एक रख के कैसे भी करके इसको आपको मिक्स करना है। ये आप मिक्स कर लेंगे तो आपका कुछ इस तरीके का रंग का हो जाएगा, बिल्कुल ब्लैक। और इसको हम किस तरीके से पेस्ट करेंगे ये मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड रुकिए। ध्यान रहे, सबसे पहले तो इसे आप अंदर की तरफ से पेस्ट करेंगे। ये इसका क्रैक हो रहा है इतना सारा, तो इसको पेस्ट करने के लिए पहले इसको फिक्स करना पड़ेगा। और इसके पहले आपको इसमें एल पी पेस्ट करनी होगी और उसके बाद में थोड़ा थोड़ा आपको ये जो आपका केमिकल जो भी है आपका एम सी, इसको पेस्ट करना होगा थोड़ा थोड़ा। तो मैं इसको अभी दिखा रहा हूँ आपको। सबसे पहले आप इस तरीके से एल पी डाल लीजिए, उसके बाद में ये वाला लिक्विड आपको लगाना है। ये थोड़ा सा इस तरीके से ले लीजिए और आप इस तरीके से पतली सी लेयर बना के और इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा करके फिक्स कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे मैं अप्लाई कर रहा हूँ इसे। अच्छा नहीं लगेगा, सफाई नहीं लगेगी, पर हाँ ये आपका मजबूती से जुड़ जाएगा। उसके बाद में आप कॉर्नर बिल्कुल भी ना छोड़ें और बिल्कुल भी इसे हमेशा दबा के रखें थोड़ी देर, दस पंद्रह मिनट बम्पर को, और ये फिक्स हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने फिक्स कर दिया है और ये एल्फी वगैरह चारों तरफ से डाल के और एक ये फिक्स किया है। और मैं आपको दूसरी तरफ से भी दिखा देता हूँ। एक ये इस तरीके से फिक्स कर दिया है और बाद में आप किसी भी चीज़ की मदद से इस पर हल्का सा पेंट वगैरह कर देंगे और इसको आप देखेंगे अभी तो थोड़ा सा कम हार्ड है, पर ये इतना हार्ड हो जाएगा कि ये बम्पर यहाँ से कभी नहीं क्रैक होगा। आप एक ये फिक्स कर दिया है मैंने। अब मेरा बम्पर खाली एक ये पॉइंट रह गया है ये जोड़ने के लिए, जिसमें कि मेरी एक एल्फी यूज हो चुकी है पूरी की पूरी, और आपका ये वाला पॉइंट रह गया है।
और एक ये वाला पॉइंट है। और हाँ, याद रहे इसको ज़्यादा देर ना आप छोड़ें, क्योंकि मिक्स करने के बाद ये बहुत हार्ड हो जाता है। और ये हार्ड हो चुका है जिसकी मेरे को नॉलेज नहीं थी। और ये देखो मैं इसको कैसे नॉर्मल करता हूँ, ये तो मैं अभी यूज़ करके ही बता पाऊँगा। चलिए और मैं दिखाता हूँ इसको कैसे फिक्स करेंगे। और ये हार्ड होने के बाद कुछ इस तरीके से चिपक गया है, जो कि इसे हार्ड मत होने देना, हैंड टू हैंड आप लगा लेना। ये देखिए कितना हार्ड हो गया है। ये हार्ड की वजह से मुझे प्लास की मदद से मेरे को दबाने पड़े हैं। और ये भी मैंने फिक्स कर दिया है। ये देखिए अब मेरे सारे फिक्स हो गए हैं। फिक्स करने का अच्छा तरीका सिर्फ यही है। ये वाला तो मैंने दिखाई दिया था आपको जो फिक्स हो चुका है। और इसको जितने दिन होंगे उतने ही ये हार्ड हो जाएगा।
अब ये लास्ट रह गया है जो कि इसको सही से जोड़ना है। और यही आपका मेन बम्पर का प्रोटेक्टर होता है जो कि साइड से कॉर्नर लगे होते हैं। तो इसकी एजेस जो होती हैं वो हमें सही से एक्यूरेट बैठालनी पड़ेंगी पहले, जो कि चारों तरफ से देख दाख कर वो आपको एडजस्ट करना है। और उसके बाद में फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आपको एल पी से पेस्ट करना, हमेशा सिर्फ एल पी से ही चिपकाएंगे क्योंकि इसे एम सील इसके ऊपर वर्क नहीं कर पाएगी, तो एल पी से भी अच्छी पेस्ट हो जाता है। तो सिर्फ हम एल पी डालेंगे और इसके ऊपर जो एक विदाउट कंकड़ की जो मिट्टी होती है बिल्कुल फ्रेश, वो मिट्टी डालनी है, जिसकी वजह से ये अच्छी तरीके से आपका फिक्स हो जाएगा। और ये वाला प्रोसेस भी बहुत अच्छा है। और मैं वो बता रहा था एम सील वाला प्रोसेस भी बहुत अच्छा है। यदि आप पैसे नहीं डालना चाहते, फ्री ऑफ कॉस्ट करना चाहते हैं, तो ये वाला फार्मूला भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सारे एजेस मैंने बैठा लिए ही हैं। अब मैं एल्फी को सही तरीके से साफ़ करके और ये ये एक्यूरेट सारे कॉर्नर में डालने के बाद में हैंड टू हैंड मैं मिट्टी भी डालूंगा उठा के, जो कि मैंने ले आया हूँ मिट्टी। इस तरीके से आप मिट्टी भी डालते रहिए हैंड टू हैंड, जिसके अंदर आपका ओनली डस्ट होना चाहिए, ना कि इसके अंदर कोई पत्थर वगैरह नहीं होना चाहिए छोटे मोटे, तो इस वरना आपकी ये सही तरीके से चिपक नहीं पाएगा और एल्फी मिट्टी में लग जाती है, इसलिए उसका हैंड टू हैंड मेरे को साफ़ भी करना पड़ता है। तो ये आप मिट्टी डालने के बाद में ऊपर से एल्फी और डालिए, जिसकी वजह से ये अच्छी तरीके से मजबूत हो पाए। इसे थोड़ा थोड़ा पेस्ट करेंगे हम, थोड़ा थोड़ा करके चिपकाएंगे काफ़ी, हाँ थोड़ा थोड़ा एडजस्ट करने के बाद में हम इसे पेस्ट करके चिपकाएंगे। और ये चिपकने के बाद में काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी और ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग चलेगी। और इसको मैं चिपका तो रहा ही हूँ।
और ये इसको चिपकने के बाद में आपको टाइम देना बहुत ज़रूरी है। इसके चिपकने के बाद में आप आधा घंटा दे सकते हैं और उसके बाद में तो ये ऑटोमेटिकली ही आपका और स्ट्रॉन्ग होता रहेगा। पर हाँ, हैंड टू हैंड आपको मिट्टी ज़रूर डालनी है। आप सोचें सिर्फ ये फेविक्विक या फिर एल पी वगैरह से ही फिक्स हो जाएगा तो वो इतना स्ट्रांगली नहीं रहेगा। आपको मिट्टी या इसका एम सील का यूज़ ज़रूर करना है। इसकी वजह से ही आपकी जो भी एक चीज़ है वो स्ट्रांग हो पाएगी या मजबूत हो पाएगी, जो आपकी लॉन्ग समय तक चलेगी। आप ओनली एल पी का यूज़ करेंगे तो ये स्ट्रांग नहीं होगी। और इसको सभी कॉर्नर में धीरे धीरे पेस्ट करना है एल पी को। और हाँ, ध्यान रहे कि आप दोनों को तरफ से इसको ही यही फार्मूला स्टेप फॉलो करेंगे तो ये और ज़्यादा अच्छी तरीके से मजबूत तरीके से जुड़ पाएगी। तो इसको मैं सही से डाल लेता हूँ मिट्टी और फिर मैं दिखाता हूँ।
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away, I run away, I run away, yeah. I run away, trying to find a place in this world we'll never.
और आप देख पा रहे होंगे ये चारों तरफ से अच्छी तरीके से जुड़ चुका है और ये स्टेप मैंने दोनों तरफ से फॉलो किया है और जिसकी मजबूती आपको दिख ही रही होगी।
ये बम्पर हर तरफ से रिपेयर हो चुका है और ये यहाँ से बिल्कुल भी कभी भी हट नहीं सकता है। पीछे की तरफ मैंने जो मैंने बता रहा था, इस पर मैंने एम सील नहीं लगाई क्योंकि वो बहुत हार्ड हो गई थी। और ये भी एक अच्छा मेथड है जो कि इसे आप पहले एल्फी डालें, फिर एकदम मिट्टी ले लें, सूखी मिट्टी जिसमें कंकड़ ना हो, उसे पेस्ट इधर से पहले एल्फी फिर मिट्टी डालें, फिर एल्फी डाल दें, तीन बार पेस्ट कर देंगे, काफ़ी हार्ड हो जाएगा। ये भी ये भी एक अच्छा मेथड है। और पीछे की तरफ से भी मैंने सेम प्रोसेस वही किया हुआ है। और ये बम्पर एक तरफ से पूरा तरीके से फिक्स हो चुका है अच्छी तरीके से। और ये वाला कॉर्नर भी दिखा देता हूँ, यहाँ भी फिक्स हो गया है। नीचे भी एक क्रैक था वो भी मैंने जोड़ दिया है, हर तरफ से फिक्स हो गया। और ये सबसे अच्छा मेथड है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो शेयर कर देना, बेल आइकन को ऑन जरूर कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए टिल then bye bye. इसमें तीन स्पून फंसे जाएंगे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, और एक ये है नीचे की डॉट लगाने के लिए।
इसको यहाँ से टाइट कर दीजिए, इसको इधर से फिक्स, इसको यहाँ।